Students, happy Holi to all of you. आज मैं थोड़ी देर के लिए ऑफिस आया और मैंने सोचा एक न्यूज़ आपसे शेयर करता हूं। ये एनटीए चेयरमैन का मैंने इंटरव्यू देखा था, अ, जो टाइम्स ऑफ इंडिया में कल संडे टाइम्स में पब्लिश हुआ था और इसका टाइटल था tough questions don't make a good exam paper. ये वाला जो आर्टिकल है इसका इमेज हमने NEETprep के टेलीग्राम चैनल पे डाल दिया है। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। इसमें एक पार्ट बड़ा इंटरेस्टिंग है। इनसे पूछा कि एनटीए का सबसे बड़ा चैलेंज क्या है। यदि आप नीचे आएंगे, what has been the biggest challenge that NTA has faced, ठीक है, और इसका जो इन्होंने जवाब दिया है वो काफी इंटरेस्टिंग है, राइट। देखिए इन्होंने बोला है to change the mindset of question paper setters, the same goes for people who are taking the test. In India what is generally accepted, in India what is generally accepted that a difficult paper is better question paper. All candidates are doing well who are doing better. And he's saying, but difficulty does not mean you created a test of higher level. Difficulty could be a challenge, could be challenging a candidate by maintaining the same level at which he or she is studying, while making it interesting, more application oriented, bringing 3 or 4 concepts together while still making it difficult. तो ये कह रहे हैं कि ये वाली चीज जरूरी है कि आप ये समझें कि डिफिकल्ट पेपर का मतलब ये नहीं है कि बच्चों से हो नहीं रहा। डिफिकल्ट पेपर का मतलब ये भी हो सकता है कि क्लास में जो पढ़ाया गया, जो एनसीईआरटी में पढ़ाया गया, हालांकि उन्होंने एनसीईआरटी वर्ड यूज नहीं किया है, पर यदि आप नीचे आके देखेंगे तो उन्होंने लिखा है ये जो डिफिकल्ट पेपर होता है इसकी वजह से they do not take much interest in whatever they are learning inside the classroom and they also feel that whatever, whatever is being learned inside the classroom is useless. तो इसका मतलब मोटा-मोटा ये है कि एनटीए ये कम्युनिकेट करने की कोशिश कर रहा है कि हम जब टेस्ट बनाते हैं, जब हमें जिम्मेदारी दी गई है, हमें प्रीमियर टेस्टिंग एजेंसी इंडिया की बनाया गया है, हमारे ऊपर जिम्मेदारी है नीट जेई जैसे बड़े-बड़े टेस्ट कराने की, तो हमारी कोशिश ये रहेगी कि हम जो हम सिलेबस बताते हैं, जो टेक्स्ट बुक बताते हैं, उसके दायरे में रहें, जिसे आप क्लास में भी टेक्स्ट बुक में, टेक्स्ट बुक में, अ, से पढ़ाया जाता है और हम जो पेपर लेंगे वो भी टेक्स्ट बुक से पढ़ाएं, जिससे आप क्लासरूम को यूजलेस ना समझे। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज है। हमारी कोशिश भी यहाँ पे NEETprep.com पे यही है, जब हमने आपको एनसीईआरटी फिल्टर्स प्रोवाइड किए हैं, जब हमने आपको show me in NCERT feature provide किया है, जिससे आप बायो के अंदर सीधा जब क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हैं एनसीईआरटी में जाके रेफर करें, पर्पस यही है। और एनटीए भी बहुत क्लियरली कम्युनिकेट कर रहा है, इससे आपको इंडिकेशन भी मिलना चाहिए। उन्होंने 19 और 20 में जो 4 पेपर किए और उसके बाद अब जो पेपर करेंगे 2021 में, 4 पेपर में उन्होंने क्लियरली कम्युनिकेट किया कि हमारी कोशिश रहेगी कि हम एनसीईआरटी के दायरे में रहें। ये वाला जो, अ, इंटरव्यू है, ये वाला क्वेश्चन आप, अ, जरूर जाके देखिएगा।
जो मैंने, अ, इमेज डाली है टेलीग्राम चैनल पे, what has been the biggest challenge that NTA has faced, और इसमें 10-12 लाइनें उन्होंने, अ, जो बोली हैं उसको पढ़िएगा, इससे आपको आइडिया लग जाएगा। फालतू का इधर उधर करने की जरूरत नहीं है, फोकस रखिए एनसीईआरटी पे, NCERT बेस्ड क्वेश्चंस करिए, NCERT बेस्ड टेस्ट करिए और अपने आप को बेमतलब में प्रेशर में मत आइए जब ऐसी चीजें आपसे पूछी जाती हैं जो उलझुल फैक्ट्स हैं जिनका एनसीईआरटी से कोई लेना देना नहीं है और आप ऐसे क्वेश्चन पेपर लगा रहे हैं जिनमें वो सारे फैक्ट्स पूछे जा रहे हैं। बायो में स्ट्रिक्टली एनसीईआरटी पे रहिए, फिजिक्स केमिस्ट्री में भी फिजिकल केमिस्ट्री फिजिक्स की बात करें जो फॉर्मूला एनसीईआरटी में नहीं है वो इरेलीवेंट है। ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक में जो रिएक्शंस, जो फैक्ट्स एनसीईआरटी में बताए गए वो रेलेवेंट है। अब इसको जाके पढ़ लीजिए और आपको थोड़ी शांति मिलेगी कि एनसीईआरटी पे फोकस करेंगे तो नीट एग्जाम के लेवल की आपकी तैयारी हो सकती है। ठीक है बच्चों।